अब अगर हमने किसी पॉइंट का स्टडी करना हो मोशन और बट वो सीधा मेजर करना मुश्किल हो रहा हो तो हम उसको पार्ट्स में ब्रेक करेंगे। जैसे ओमेगा थ्री वन को हम ओमेगा थ्री टू और ओमेगा टू वन के उसमें मेजर करेंगे। इसका क्या मतलब है कि सेकंड फ्रेम कैसे घूम रहा है फ़र्स्ट फ्रेम में बैठ के देखें अगर तो। तो इसको अगर हम आ, कोई आर्बिट्रेरी वेक्टर ले लेते हैं जो वन के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है तो उसका फार्मूला पहले वाले के हिसाब से ऐसे ऐसे ही वन को टू के हिसाब से चेंज करा लो, ये आ जाएगा। टू को थ्री के हिसाब से चेंज करा लो, ये आ जाएगा। इन सबको यूज़ करते करते हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। ये क्या है? ये है तो A vector equal to B vector plus C vector वाली ही इक्वेशन है। और आ, इसको अब मैंने कैसे एग्जांपल से जैसे सर ने समझाया कि यो यो को स्टडी करना है ग्राउंड के हिसाब से। सीधा देखेंगे तो काफ़ी मुश्किल है बट यो यो को मैरी गो राउंड फ्रेम में और मैरी गो राउंड को ग्राउंड फ्रेम में देखना काफ़ी ईजियर है तो हम उनको दो हिस्सों में तोड़ लेंगे और उनकी अलग अलग कंसिडर करेंगे। आ, ऐसे ही अगर इसका फिर इसका टाइम डेरिवेटिव ले लो दोबारा फिर उनका चेंज भी आ जाएगा। ये भी वही है कि ऐसे ये एक वेक्टर था ये दूसरा वेक्टर था ये तीसरा जुड़ गया। यहाँ पे भी यही हो रहा है कि this equal to this plus this यहाँ पे भी यही हो रहा है। बट अब ये चीज़ है जो omega three two in one इसका क्या मतलब है कि ओमेगा की थर्ड फ्रेम सेकंड फ्रेम के रिस्पेक्ट में कैसे घूम रहा है वन में बैठ के देखें अगर तो ये काफ़ी वो हो गया। थ्री कैसे चेंज हो रहा है टू के हिसाब से टू में देखना ही ईजियर रहेगा तो वही पुराने वाले फॉर्मूले से इसको दो हिस्सों में तोड़ लेंगे और ये फिर एक अपने पास एक्स्ट्रा टर्म आ जाएगी। बट ये करने का फ़ायदा क्या हुआ, ये वाली चीज़ हम निकाल सकते हैं, ये निकालनी मुश्किल थी। ये हाँ ये बस याद रखनी है कि हम ये वाली टर्म भूल ना जाएँ। अगर ये नहीं इंक्लूड करनी ये नहीं इंक्लूड करनी तो ये वाला फार्मूला भी यूज़ कर सकते हैं, वो सिंपल यही वाला तरीके से है।